Welcome to SJ Inceptions your aquarium channel. मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग ठीक होंगे। सो फाइनली आज मैं लेकर आया हूं आप सभी का favourite topic. Today's video is one of the most loved and most requested video content of our channel. So बिना वक्त ज़ाया किए लेकर चलता हूँ आपको हमारे रूम में। इस तरह से जाएंगे and presenting before you my fish tank room. This is the updated version of my fish tank room. बहुत सारी चेंजेस करी है, आपको आगे बताऊंगा। ठीक आपके सामने, आपके सेंटर में, आपके आंखों के सामने है मेरी जायंट 8 फीट की silver arowana fish tank. इसके अंदर है बड़े बड़े लाजवाब 2 से 2.5 फुट के सिल्वर अरवानास। इनको हो चुके हैं अब पूरे 2 साल। उसके बाद में यहाँ पे राइट में है मेरी 4 फीट की एशियन arowana fish tank. इसके अंदर है मेरी खूबसूरत हाईबैक गोल्ड एशियन अरवाना। इसको भी अब हो चुका है पूरा 1 साल। Then अगर लेफ्ट में देखेंगे तो ये है मेरी 3 फीट की फैंसी gold fish tank. इसके अंदर सारे इंपोर्टेड थाईलैंड gold fish है। अगर आपने fish tank room part 1 देखा होगा तो उसके अंदर मेरे पास लोकल gold fish थे जैसे ब्लैक मोर, शबनकिन्स। उस वक्त कॉन्फिडेंस और एक्सपीरियंस नहीं था। अब थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस और नॉलेज आया तो सोचा कि फैंसी gold fish रख देता हूँ। सो ये है मेरी 3 फीट की टाइगर बार्ब्स की टैंक। स्मॉल साइज फिशेस में जितने भी स्मॉल साइज फिशेस है उसमें टाइगर बार्ब्स और रोजी बार्ब्स मेरे फेवरेट फिशेस है, क्योंकि इनका ये जो स्ट्राइप्स है बॉडी के ऊपर और जो एनल फिन के ऊपर जो रेड कलर आता है इनको, वो बहुत मुझे सुंदर दिखता है। इसके अंदर मैंने कुछ शो पीसेस डाले हैं because इनको उसके अंदर बाहर जाना बहुत पसंद है। आपको मैं क्लोज से भी इन सारे रोजी बार्ब्स का पैटर्न दिखा देता हूँ। ये जब मैं लेकर आया था तब बहुत छोटे थे। So here is my cute little white crayfish. इसको अब बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है मेरे पास, तो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव और सेट हो चुके हैं ये टैंक में।
तो आपको पता होगा कि cray fish बहुत डरते हैं और बेहद फुर्तीले होते हैं। जब भी आप उनको टैंक के बाहर निकालोगे तो डर जाएंगे, यहाँ वहाँ दौड़ने लगेंगे। पर अगर आप इन्हें अच्छे से रखोगे, इनको सेट करोगे और इनके साथ एक अच्छा बॉन्ड बनाओगे तो रिजल्ट देखिए आपके सामने है। मेरी cray fish कितनी चुपचाप मेरे हाथ पर बैठी है। So this is also possible. ऐसे शॉर्ट वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैं ऐसे इंटरेस्टिंग शॉर्ट वीडियोस अपलोड करता हूँ।
Then इसके अंदर है मेरे पास एक डम्बो ईयर बीटा या एलिफेंट ईयर बीटा, बेहद खूबसूरत।
So now presenting to you my next betta fish tank. You can look at that, how active it is. So this is a half moon fancy betta. इसका कलर मुझे बेहद पसंद आया, पीच टेल ब्लू बॉडी जैसा कलर है इसका। सो you can see कितनी स्पेशियस टैंक है इस नन्ही सी betta fish के लिए। तो इसके अंदर मैंने कुछ प्लांट्स ऐड करे हैं, फ्लैट स्टोन्स ऐड करे हैं, then थोड़ी बहुत ब्लैक सैंड है इसके अंदर। सो प्लांट्स अगर आप ज़्यादा ऐड करते हो बीटा टैंक में तो betta fish अपनी नेचुरल कलर शो करती है। सो ट्रांसपोर्टेशन के वक्त इस बेचारे की थोड़ी सी फिन जो है पीछे की वो कट हो गई। So I really hope कि वो रीग्रो हो जाए फिर से। ठीक सिल्वर arowana के साइड में है मेरी और एक cray fish की टैंक। इसके अंदर दो cray fish है, ये वाले मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है एक घोस्ट cray fish, इसको बोलते हैं घोस्ट cray fish. तो अगर आप इनको पीछे से पकड़ेंगे तो ये आपको काटेंगे नहीं, तो मैं इसको छोड़ देता हूँ। Then इसके अंदर है ये एक ब्लू cray fish. सो हाल ही में हमारा फ्लैट जो है वो रिनोवेट कर दिया गया, तो उसमें fish tank room को भी रिनोवेट कर दिया गया, इसलिए आप देख सकते हो स्पेस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इतनी बढ़ गई है कि अब यहाँ पे 3 से 4 fish tanks और आ सकते हैं। ऊपर थोड़ी सी मैंने चेंजेस करी है, वाइट LED spotlights लगाई है। सो अगर आपने हमारा पार्ट 1 पार्ट 2 देखा रहेगा तो उसमें बहुत कम जगह थी, और ये जो जगह है यहाँ पे इस पोल के ठीक सामने वहाँ पे वो 8 फीट का fish tank और ये बाकी के जो fish tanks थे वो यहाँ पे इस जगह पर रहते थे। तो अभी और जगह एक्सटेंड हो गई है, पीछे चले गई है, तो इसलिए और स्पेसिस हो गया है। And I am very grateful to my family कि उन्होंने इतनी बड़ी जगह मेरे लिए कुर्बान कर दी, मेरी हॉबी को सपोर्ट करने के लिए, हॉबी को चलाने के लिए। एंड और एक इंटरेस्टिंग बात आपको बताना चाहूँगा कि जो भी लोग मेरे घर में आते हैं, जो भी गेस्ट मेरे घर में आते हैं, जैसे रिलेटिव्स, फ्रेंड्स या काम के पर्पज़ से, जैसे इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, कारपेंटर, वो सारे लोग पहले इस रूम में आते हैं, बैठकर इन सारे फिशेस को देखते हैं, because वो कहते हैं कि उनको एक मिनी aquarium जू जैसा लगता है, because एक जगह पे इतने सारे fish tanks, बड़े बड़े fish tanks उनको देखने को <laughs> नहीं मिलते। तो इसके पहले हमारे fish tank room में कुछ और भी फिशेस थी, कुछ और भी fish tanks थे। अगर आपने fish tank room part 1 देखा रहेगा तो उसमें मेरे पास कुछ लोकल गोल्ड fish थे, लोकल कोइस थे, सिकलेट्स थे, शार्क्स थे। तो शार्क्स तो मैंने मेरे स्कूल के fish पॉन्ड में दे दिए, मैंने वीडियो भी बनाया था। उसके बाद जो सिकलेट्स थे और जो गोल्ड fish, कोई fish थे, वो मैंने कुछ अपने फ्रेंड्स को दे दिए, कुछ अपने रिलेटिव्स को दे दिए।
Then मेरे पास बड़े बड़े ऑस्कर्स थे, तो वो इतने बढ़ चुके थे कि मैं रख नहीं पाया उनको, तो मैंने सोचा कि एक ब्रीडर को दे देता हूँ, तो उनको मैंने ब्रीडर को दे दिया because वो इतने बढ़ रहे थे कि टैंक को भी सरपास कर रहे थे। सिमिलरली मेरे पास डॉलर्स 2 डज़न के करीब थे, साइज़ में बहुत बढ़ चुके थे, पाम साइज़ के हो चुके थे, तो 2 डज़न डॉलर को तो मैं ब्रीड नहीं कर सकता, तो उनको भी मैंने एक लोकल ब्रीडर को दे दिए। अब सोचूंगा जब उनके बच्चे हो जाएंगे तो बेबीज़ रखूँगा मैं। उसके बाद मेरी एक फ्लावरॉन थी, उसको मैंने मेरी एक फ्रेंड को उसके बर्थडे पर गिफ्ट कर दी। तो ऐसे fish tank room में एडिशन सब्ट्रैक्शन होते रहता है, कुछ फिशेस जाती है इसलिए उसके बाद कुछ नई फिशेस आ पाती है, तो ऐसे अपडेट ऐसे चेंजेस होते रहते हैं हमारे fish tank room में। सो ये fish tank room का वीडियो, आज के fish tank room का वीडियो कुछ मैं अलग बनाने वाला हूँ, जो प्रीवियस पार्ट से वैसा नहीं बनाने वाला हूँ। जी हाँ, आज मैं आपको हर एक fish tank की हर एक fish को फीडिंग करके दिखाने वाला हूँ। उसके साथ कुछ लोगों ने मुझे पूछा था कि आपके fish tank room का मंथली एक्सपेंस क्या है, मेंटेनेंस कॉस्ट क्या है। तो बाकी कुछ का तो मेंटेनेंस कॉस्ट नहीं है, सिर्फ fish फूड का होता है। तो मंथली एक्सपेंस मेरा fish फूड में कितना जाता है वो आज के इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। I hope कि ये इंटरेस्टिंग वीडियो आपको लगेगा कि कुछ पहली बार कुछ अलग वीडियो में बना रहा हूँ। वैसे तो फीडिंग वीडियो मैंने बनाया था, बट सारे fish tanks का एक ही वीडियो में, फीडिंग वीडियो में पहली बार बना रहा हूँ। बट उससे पहले एक चीज़ बताना चाहूँगा, इसमें से हर एक fish tank, each and every fish tank मैंने अपने पैसे से बनाई है। जी हाँ, be it glass tank, iron stand, shed, ये सब कुछ मैंने मेरे पैसे से बनाया है। ये सब मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारे बहुत से यंग सब्सक्राइबर हॉबिस्ट हैं, कुछ स्कूल में है, कुछ कॉलेज में है। सो मुझे ऐसे बहुत से कमेंट्स मिले, बहुत से इंस्टाग्राम पे डीएम्स मिले कि उनकी कुछ इसमें से ड्रीम टैंक है, इसमें से कुछ उनकी ड्रीम फिशेस है। सो देखिए, एक वक्त पर मेरे भी ये सब ड्रीम था, मेरे लिए भी इसमें से कुछ फिशेस मेरे लिए एक ड्रीम थी, पर उस वक्त मैं मेरे पेरेंट्स के पॉकेट मनी से, जो भी पॉकेट मनी उनसे मिलती थी वो बचा के मैं अपनी हॉबी चलाता था। सो मैं यही आपको एक मैसेज देना चाहता हूँ कि आप भी वैसे कीजिए, टेम्प्रेरी हॉबी चलाइए आपके पेरेंट्स के सपोर्ट से, पर आपकी जो भी ड्रीम्स है, चाहे आपको ऐसी 8 फीट की fish tank बनानी है या बड़े बड़े सिल्वर अरवानास रखने हैं या जो भी आपकी मनपसंद आपको fish रखनी है, वो आप अपने खुद के कमाए पैसों से ही पूरा कीजिए। Because believe me, जब आप वो खुद के पैसों से करोगे, जो तसल्ली आपको मिलेगी, जो खुशी आपको आएगी, जो सेटिस्फैक्शन आपको मिलेगा, जो प्राउड फीलिंग आपको मिलेगी, वो ऑन नेक्स्ट लेवल होगी। So all the best to all those जिनकी भी ऐसी कोई ड्रीम होगी। गॉड ब्लेस you all. आपकी ड्रीम जल्द ही पूरी होगी और आप ज़रूर पूरा करोगे जैसे मैंने पूरी की।
मुझे भी मेरे सिटी में सबसे बड़ी fish tank बनानी थी, तो शायद आज भी सबसे बड़ी है जो 8 fish की fish tank है। किसी के भी घर में या किसी के भी बंगलों में या किसी के भी रेस्टोरेंट में 8 fish की fish tank हमारी सिटी में तो नहीं है। तो ये मेरी एक टाइम पे ड्रीम हुआ करती थी। मैंने 1 फीट के fish tank से शुरू की, आज I am finally able to keep an 8 feet fish tank. तो मेरे लिए एक बहुत ही सेटिस्फैक्शन की फीलिंग है, एक प्राउड फीलिंग है, एक हैप्पीनेस की फीलिंग है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो देखने वाला जो कोई भी इंसान हो, जिनकी जो भी हॉबी में ड्रीम होगी वो जल्द से जल्द पूरी हो। तो अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया था वीडियो के शुरू में कि इस fish tank room के वीडियो में मैं आपको सारी फिशेस को फीड करके दिखाने वाला हूँ। आपके सामने जितने भी fish फूड टाइप्स आप देख रहे हो, ये मैं खिलाता हूँ हमारे fish tank room के फिशेस को। इसमें से हर एक fish फूड ब्रांड, हर एक fish फूड टाइप, ये एक स्पेशल fish फूड है पर्टिकुलर aquarium fish टाइप के लिए। तो मेरे fish फूड कलेक्शन में है हिकारी के जंबो कार्निस्टिक्स, ऑप्टिमम, then Hikari के special gold fish food, टेट्राबिट्स और BNT के ब्लड वर्म्स, उसके बाद में बीटा के लिए स्पेशल fish फूड।
तो पहले मैं आपको हिकारी जंबो कार्निस्टिक्स के बारे में बताता हूँ, और जैसे कि मैंने बोला था कि आपको प्राइस भी बताऊंगा कि ये मुझे कितने में मिलते हैं। ये आधा किलो का पैकेट है, 500 ग्राम्स का पैकेट है। आप देख सकते हो मेरे पास 1, 2, पीछे ये 3 है। तो ये एक सिंगल पैकेट मुझे 3000 रुपये तक आता है। आप देख सकते हो मेरे पास हमेशा जंबो कार्निस्टिक्स का स्टॉक पड़ा रहता है। अभी मेरे पास 2 से 2.5 किलो है जंबो कार्निस्टिक्स का। तो एक आधा किलो का पैकेट मैं इसकी आपको प्राइस भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं इसकी प्राइस 4931, बट ये 3000 रुपये तक मुझे मिल जाता है। तो अगर आप ड्राई फ्रूट्स भी लेंगे तो वो भी हिकारी जंबो स्टिक से आधा किलो अगर आप लेंगे बादाम काजू तो आपको आधा किलो 500 या 1000 रुपये तक मिल जाएगा। हाई क्वालिटी का भी लेंगे तो 1500 तक मिल जाएगा। तो ये थोड़े एक्सपेंसिव आते हैं, बट इनकी क्वालिटी बहुत ही गजब की है। उसके बाद में यहाँ पे है ऑप्टिमम, ये है मेरे पास 1 किलो का पैकेट और ये है आधा किलो का। ये मैं खिलाता हूँ टाइगर बार्ब्स को मोस्टली और कभी कभार फैंसी gold fish को। तो ये बड़ा वाला पैकेट जो है मुझे 500 रुपये तक मिलता है, छोटा वाला पैकेट जो है वो मुझे मिलता है 200-300 रुपये तक। तो उसके बाद यहाँ पे एक बहुत ही स्पेशल फैंसी gold fish food है, ये हिकारी लायन हेड। ये सिंकिंग पेलेट्स होते हैं एंड हर एक इम्पोर्टेड fish फूड के पीछे आप ज़रूर देखें ये ऐसा लेबल होना चाहिए because ये इम्पोर्टेड आता है। मैंने ऑलरेडी एक डुप्लीकेट fish फूड वीडियो बनाया था जो ऑनलाइन सर्कुलेट हो रहे हैं, तो बी केयरफुल, बी अवेयर। अगर जो भी fish फूड आप लेंगे, हिकारी हो टेट्रा हो, ऐसा लेबल होना चाहिए पीछे। ये इम्पोर्ट लेबल है, यहाँ पे इंफॉर्मेशन होती है। तो ये फैंसी gold fish फूड है हिकारी लायन हेड, बहुत कम मिलता है मार्केट में, ये 500 रुपये तक आ जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट फूड है ये हिकारी ओरेंडा गोल्ड। ये बहुत खिलाता हूँ मैं फैंसी gold fish को। ये 1000 रुपये तक मिल जाता है, 1 मंथ चल जाता है। ये फ्लोटिंग पेलेट्स है। और ये जो मैंने आपको दिखाए थे हिकारी लायन हेड, ये सिंकिंग पेलेट्स है। तो ये मैं फैंसी gold fish को खिलाता हूँ। उसके साथ मैं ये टेट्राबिट्स भी खिलाता हूँ, टेट्राबिट्स कंप्लीट। ये भी सिंकिंग पेलेट्स है, 1000 रुपीज़ तक आ जाते हैं।
उसके बाद टाइगर बार्ब्स को मैं खिलाता हूँ जेल ब्लड वर्म्स।
उसके बाद मैं बीटा को खिलाता हूँ ये 3 फूड, कभी कभार ऑप्टिमम बीटा, कभी कभार बीटा बायो गोल्ड, और ये एक नया फूड है बीटा बाइट्स प्रीमियम। तो ये हो गए हमारे सारे fish फूड। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा हमारी एशियन अरवाना को मैं क्या खिलाता हूँ, क्योंकि हमारी एशियन अरवाना थोड़ी ठाट बाट में रहती है, बॉस टाइप की है, इसलिए उसको भी खाना बॉस जैसा देना पड़ेगा, इसलिए उसको मैं ये खिलाता हूँ। These are live super worms. ये मुझे 4 रुपीज़ के एक मिलते हैं। मैं एशियन अरवाना को दिन में 10 खिलाता हूँ, सुबह 5 और शाम को 5। तो मंथली मुझे 300 स्टॉक इनका लगता है सुपर वर्म्स का। सो मैं ये बल्क में मंगाता हूँ एंड इनका डिलीवरी वगैरह पकड़ के 1500 1500 रुपीज़ तक ये मुझे मिल जाते हैं। सो सबसे पहले फीडिंग करने वाला हूँ हमारे जायंट सिल्वर अरवानास को। उनको मैं खिलाने वाला हूँ ये जंबो कार्नी स्टिक्स। ये ऐसे स्टिक्स होते हैं, ऐसे बड़े बड़े स्टिक्स होते हैं ये। तो ये मैं उनको खिलाने वाला हूँ आपके सामने फर्स्ट टाइम। तो आप देख सकते हैं ये किस तरह से खा रहे हैं। सो हमारे सिल्वर अरवानास ने ऑलमोस्ट सारा फूड ख़त्म कर दिया है, थोड़ा और डालना पड़ेगा because ये बड़े साइज़ के हैं, इसलिए इनको और डालना पड़ता है।
और silver अरवानास हमारे fish tank room के बड़े बुजुर्ग हैं, धीरे धीरे खाते हैं unlike other fishes. But camera भी ऑन है इसलिए लाइट्स भी ऑन है। मैं इनको कभी भी लाइट ऑन करके कैमरा ऑन करके फीडिंग नहीं किया हूँ। थोड़े से कैमरा शाय है ये, और क्योंकि हमारे fish tank room के सबसे एजेड मेंबर्स हैं इसलिए धीरे धीरे खाते हैं, वरना झपटा मार के खाते हैं, पूरा पानी टैंक के बाहर गिरा के खाते हैं जब इनका मूड अच्छा रहे तो। सो अभी आपको दिख रहा होगा धीरे से खा रहे, बड़े शरीफ बन रहे हैं, बट जब मैं बिना कैमरे के या बिना लाइट्स के इनको खिलाता हूँ तो ये पानी पूरा गिरा देते हैं, इतना झपटा देकर खाते हैं। सो और एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा इस वीडियो में कि बहुत जल्द मैं इस बड़े से fish tank की मेंटेनेंस वीडियो यानी कैनिस्टर फिल्टर की क्लीनिंग वीडियो लेकर आने वाला हूँ कि मैं कब और कैसे इस बड़े से fish tank का कैनिस्टर फिल्टर क्लीन करता हूँ, उसके जो सारे मीडियाज़ है वो कैसे क्लीन करता हूँ और कैसे आप प्रॉपरली राइट वे में कर सकते हैं। सो बने रहिए उस वीडियो के लिए भी। अब बारी है हमारी एशियन अरवाना को फीड करने की। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि इसको मैं फीड करता हूँ super worms, live super worms. हमारी एशियन अरवाना को हो चुका है 1 साल, बहुत छोटी थी जब लेकर आया था, इतनी सी थी फिंगर साइज़ की। आपको प्रीवियस वीडियोस में दिखाया था जब इसका अपडेट वीडियो दिया था, ग्रोथ का अपडेट दिया था। तो अब हम खिलाएंगे इसको सुपर वर्म्स और आप देखेंगे कि कैसे झपटा मार के ये खाएगी, because monster fishes arowanas they love live feed. वैसे मैं feeder fish, live gold fish ये सब नहीं देता हूँ, कभी कभार मील वर्म्स देता हूँ, सुपर वर्म्स अभी फ़िलहाल दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि उसे पता चल गया है कि मैं फीड करने वाला हूँ। सो इन ट्वीज़र्स का मैं यूज़ करूँगा फीड करने के लिए। सो ये एक ले लिया है मैंने, अब फीड करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि फुर्ती से खा लिया। अब सेकंड खिलाता हूँ। सो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि ये लोग झपटा मार के खाते हैं, बड़ी फुर्ती से खाते हैं, आप देख सकते हैं, because they love live feed या जो भी लाइव फूड आता है जैसे gold fish, feeder fish. So this goes the last one.
That's it. So ये है फैंसी गोल्डफिश की टैंक। इसके अंदर मेरे फेवरेट फैंसी गोल्डफिश है, जैसे ये हो गई रेड कैप, उसके बाद में oranda gold fish, उसके बाद red cap ranchu, common ranchu, ryukin, black oranda, ये सब मेरे है favourite fancy goldfish types. तो अब मैं आपको इनको फीड करके दिखाऊंगा। आप देखेंगे जैसे ही मैं जो एरिएशन है वो बंद कर दूंगा, ये सारे ऊपर आ जाएंगे सरफेस पे, because उनको पता चल जाएगा कि मैं इनको फीड करने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं सारे सरफेस पे आ चुके हैं। सो इनको आज मैं खिलाने वाला हूँ ऑप्टिमम। सो इनको अगर मैं 100 ग्राम भी डालूँ तो वो भी इनको कम पड़ जाएगा, because gold fish बहुत ज़्यादा खाने वाले फिशेस हैं। तो इन्होंने हमला बोल दिया है पेलेट्स के ऊपर। अब ये कुछ ही सेकंड्स में सब कुछ ख़त्म कर देंगे। इनको मैं दिन में 2 बार खिलाता हूँ, सुबह और शाम को। कुछ फिशेस है जैसे जायंट अरवानास, उनको मैं सिर्फ एक बार खिलाता हूँ। मीडियम और स्मॉल साइज फिशेस को मैं 2 बार खिलाता हूँ दिन में, ट्वाइस। इनकी केयर बहुत लेनी पड़ती है because ये हाई ग्रेड के, हाई क्वालिटी के गोल्ड fish है। एवरी वीक साइफनिंग करना पड़ता है या वाटर चेंज करना पड़ता है, because अगर ऐसा नहीं हुआ तो अमोनिया स्पाइक हो जाएगा और ये बहुत सेंसिटिव होते हैं। इसलिए अगर आप ऐसे इंपोर्टेड गोल्ड fish रखते हो, ऐसे फैंसी गोल्ड fish रखते हो, तो मेक श्योर कि आप सही से उनकी केयर लें, रेगुलरली टाइमली वाटर चेंजेस करें या तो साइफनिंग करें। इसके लिए मैंने सनसन का कैनिस्टर फिल्टर लगाया है 303 वाला, और silver arowana fish tank के लिए 304 भी है, उसमें यूवी लाइट भी है, इस वाले में यूवी लाइट नहीं है। पर कैनिस्टर फिल्टर होने के बावजूद भी साइफनिंग करनी पड़ती है, वाटर चेंजेस करनी पड़ती है। एंड मेक श्योर आपकी कैनिस्टर में या सम्प में आप भर भर के पायोमीडिया डालें। सो ये पानी ऐसा ही क्रिस्टल क्लियर रहता है, बट फिर भी साइफनिंग करनी पड़ती है। सो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट fish tank की तरफ। सो टाइगर बार्ब्स को मैं खिलाता हूँ ऑप्टिमम और ये बबल्स एंड ट्रबल्स के जेल ब्लडवर्म्स। मैं आज तक ब्लडवर्म्स बहुत कम खिलाता था, बट जब से ये फ्रोज़न ब्लडवर्म्स और जेल ब्लडवर्म्स आए हैं, because ये स्टेरलाइज्ड होते हैं, इसलिए मैं तब से खिलाना शुरू कर दिया। सो अब मैं इनको आपको खिला के दिखाता हूँ और आप देखेंगे कि ये किस तरह से कूद पड़ते हैं।
So now I am going to feed. So आप देख सकते हैं किस तरह से ये पूरे टूट पड़े उन ब्लड वर्म्स के ऊपर, इन्होंने अटैक कर दिया। इनको ब्लड वर्म्स ये बहुत पसंद है because ये ज़्यादा क्वांटिटी में है। So I have to make sure कि हर एक टाइगर बार्ब ठीक से पेट भर के खाना खाए, because अगर ऐसा नहीं होगा तो एज you know ये थोड़े बहुत एग्रेसिव होते हैं, तो they can start nipping on each other. So that is why I have to make sure कि इनको अच्छे से खाना मिले, इसलिए इनको दिन में 2 बार मैं फीड करता हूँ, एक बार ऑप्टिमम और दूसरी बार ये ब्लड वर्म्स।
सो अब बारी है इस वाइट cray fish को खिलाने के लिए। इसको मैं खिलाता हूँ ये एक फ्रेश कुकुम्बर का टुकड़ा है, ककड़ी है, और इसको मैं दिन में एक बार खिलाता हूँ ये। सो अब इसको मैं हैंड फीडिंग करने वाला हूँ, आप देखेंगे अभी। सो आप देखेंगे किस तरह से मेरे हाथ से ले रहा है ये, और अब ये फटाफट खाना शुरू कर देगा। Because ये टैंक में सेट हो चुके हैं तो आप इनको भी हैंड फीडिंग करा सकते हैं। ये आप तभी करा सकते हैं जब आपका पेट, आपका aquarium fish tank में सेट है। तो आपने देख लिया इसने किस तरह से मेरे हाथ से वो छीन लिया और अब ये फुर्ती से खाना खा रहे हैं। आप देख सकते हैं इसके जो इंटरनल पार्ट्स है वो किस तरह से स्विफ्टली मूव कर रहे हैं इसको तोड़ने के लिए, इसको बाइट करने के लिए। यहाँ से आप देख सकते हैं ये किस तरह से खा रहा है। तो इसको आप क्यूकुम्बर दे सकते हो, कैरेट दे सकते हो या सिंकिंग पेलेट्स दे सकते हो। श्रिम्प भी इसको मैं कभी कभार देता हूँ। सो बहुत जल्द मैं आपको इसकी मोल्टिंग भी दिखाऊंगा कि ये किस तरह से मोल्ट करते हैं। I don't think so किसी ने ऐसा वीडियो बनाया होगा, तो मैं बहुत जल्द बनाऊंगा ये किस तरह से मोल्ट करते हैं और उस वक्त आपको क्या करना चाहिए अगर आपके टैंक में और भी अन्य cray fish है तो।
तो अब मैं आपको इसे कैरेट स्लाइस खिला के दिखाऊंगा। यहाँ पे मेरे पास ये 2 कैरेट स्लाइस हैं। तो आप देख रहे हो किस तरह से मेरे हाथों पर आ गई है।
तो वैसे तो ये बहुत सुस्त होते हैं, एक जगह पर पड़े रहते हैं बहुत ज़्यादा टाइम तक, बट क्योंकि ये टैंक में सेट हो चुकी है इसलिए ये एक्टिव है। एंड because मैंने लाइट्स ऑन करी है शायद इसलिए भी ये एक्टिव हुई होगी। बट ये ज़्यादातर टाइम जो है एकदम एक जगह पर पड़े हुए बिताते हैं, बिल्कुल मूवमेंट नहीं करते हैं।
अब मैं फीड करने वाला हूँ हमारी डम्बो ईयर बीटा को। तो आप इसके जो ईयर के जैसे फिन्स है इसलिए इसको डम्बो ईयर बुलाया जाता है। तो वो आप देख सकते हैं किस तरह से फ्लेयर कर रही है। तो अभी मैं आपको इसे फीड करके दिखाता हूँ। तो ये बहुत ही बारीक दाने होते हैं, बहुत ही बारीक पेलेट्स होते हैं और ये आपके betta fish के लिए बहुत ही बेहतर है because इनका जो मुंह होता है वो बहुत छोटा होता है। इसलिए अब मैं इसको खिला देता हूँ। ये थोड़ा सा ज़्यादा आ गया मेरे हाथ में, तो आप देख सकते हैं मैंने इसको डाल दिया। इतना क्वांटिटी नहीं खिलाइएगा ये, क्योंकि मैं एक हाथ से वीडियो शूट कर रहा हूँ और एक हाथ से इसको फीड कर रहा हूँ, इसलिए ये ज़्यादा आ गया। तो आप देख सकते हैं अब ये खा लेगी। ये थोड़ा देख रही है, लाइट की वजह से डर रही है, but it will eat now. Look at that, it has started eating. तो ये खाने का शुरू कर रही है। अब जो थोड़ा बहुत है वो मैं डिस्कार्ड कर दूंगा because ज़्यादा गिर गया।
So now it's time to feed our fancy peach betta. So इसे पता लग गया है कि मैं इसे फीड करने वाला हूँ, इसलिए ये एक्टिव हो चुकी है। So I have Betta Bites Premium with me that I am going to feed now. So surface पर भी आ चुकी है। So bettas are really very intelligent. So आपको ऐसा लगता होगा कि मैंने ज़्यादा फीड करा है, बट ये पेलेट्स वाकई में बहुत ज़्यादा स्मॉल है। अगर ऑप्टिमम के बीटा पेलेट्स और हिकारी के फैंसी बीटा पेलेट्स से आप कंपेयर करोगे तो एक पेलेट में ये 5-6 पेलेट्स इसके बीटा बाइट्स प्रीमियम के फिट हो सकते हैं, तो इतने बारीक पेलेट्स हैं। So I feed this betta twice a day. So last feeding है अब इन दो cray fish की, इस ब्लू cray fish की और इस गोस्ट cray fish की। तो ये जो टुकड़ा है वही मैं डिवाइड कर दूंगा, इन दोनों को दे दूंगा। ये थोड़े से सुस्त है इसलिए।
So this was today's video about my fish tank room. I hope you enjoyed watching this. मैं आशा करता हूँ कि आपको ये डिफरेंट वीडियो अच्छा लगा होगा देखकर। Make sure you hit the thumbs up button and stay tuned to watch some more upcoming interesting videos coming soon on SJ Inceptions, and make sure आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आज का वीडियो कैसा लगा। Happy fish keeping and have a wonderful day ahead. This was my fish tank room.